कुछ स्टूडेंट का क्वेरी है कि सर मई 2022 अटेम्प्ट के लिए कुछ अमेंडमेंट आया है क्या SFM के अंदर सीए स्टूडेंट के लिए? तो आपके इन्फॉर्मेशन के लिए ऐसा कुछ मेजर अमेंडमेंट नाम का कुछ नहीं है। हाँ, सीए इंस्टीट्यूट ने अभी रिसेंट पास्ट में एक न्यू कॉन्सेप्ट पे एक नया क्वेश्चन डाला था जिसका नाम है Bond Future, यानी कि interest rate risk management chapter में जो आपने इंटरेस्ट रेट फ्यूचर पढ़ा था, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर ऑलरेडी आपने पढ़ा था, वो जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर हम लोगों ने पढ़ा था पहले, वो आपने मी लिबोर एंड मिबोर पे पढ़ा हुआ था पहले से, ये तो बहुत दिन पहले से इसका क्वेश्चन आ रहे। अभी रिसेंट पास्ट में इंस्टीट्यूट ने Bond Future जिसका अंडरलाइंग बॉन्ड है, इस पे न्यू क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने इंसर्ट किया है। तो हम सिंपली ये कह सकते हैं कि एक ये नया कॉन्सेप्ट है, इसका कॉन्सेप्ट ही नया है बिल्कुल, तो न्यू कॉन्सेप्ट पे एक न्यू क्वेश्चन मेरे को एक नज़र आता है। बाकी ऑलरेडी जो चेंजेस था वो ऑलरेडी आपको इन्फॉर्म किया हुआ था, उसमें ज़्यादा कुछ था नहीं। जैसे कि जनवरी से जिसने बहुत, जैसे होता क्या है कि कुछ स्टूडेंट अगर पुराना लेक्चर ले लेते तो मेजर जो उनको डाउट रहती है कि सर हम कुछ मिस तो नहीं कर रहे। तो देखिए उसमें आपको ऑलरेडी हमने पीछे एक सीरीज़ ही एक एक चैप्टर का ही सारे क्वेश्चंस जनवरी 2021 तक का अपडेट तो मैंने आपको दे दिया था, जनवरी 2021 तक का, इस तक का जितना भी क्वेश्चंस था वो आपको ऑलरेडी यूट्यूब पे मैंने एक प्लेलिस्ट ही बना के दे दिया है, उसमें सारा आपको मिल जाएगा चैप्टर वाइज। उसके बाद देखा जाए तो जो दो, दो अटेम्प्ट हुई है जुलाई 2021 एंड दिसंबर 2021, उसमें मेजर कोई न्यू सिलेबस वाले में नया क्वेश्चन से ऐड किया ही नहीं इंस्टीट्यूट ने। ओके, हाँ, जुलाई 2021 ओल्ड सिलेबस वाले जो थे उसमें कुछ क्वेश्चंस आपको नए दिखते, और दिसंबर 2021 के ओल्ड सिलेबस वाले के जो सजेस्टेड है उसमें आपको दो तीन क्वेश्चन नया दिखेंगे। वो सिर्फ क्वेश्चन मॉडिफाइड है, नया कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं है। पुराने ही क्वेश्चन में जो रिक्वायरमेंट पहले कैलकुलेट करने को बोलता था वो अभी दे दिया था, और जो दिया हुआ था वो निकलवा रहे। बस क्वेश्चन को क्या किया, थोड़ा सा अप डाउन किया है, उसमें कोई मेजर चेंजेस नहीं है। तो ये चीज़ है। और हाँ, एक जो और भी चेंजेस जो कि ऑलरेडी बहुत दिन पहले हो चुका है, फिर भी कुछ स्टूडेंट को डाउट है अभी भी, लेट कैंसिलेशन का जो फॉरेन एक्सचेंज में हमने देखा था उस पर भी ऑलरेडी हमने बहुत दो बार इस पर डिस्कशन किया हुआ है। लेकिन हाँ, जो भी डिस्कशन किया था उसमें हमने ये बोला था कि 15 डेज़ का जो टाइम पीरियड दिया करते थे ऑटोमेटिक कैंसिलेशन का, वो आपको 3 डेज़ में कन्वर्ट हो गया। ये आज के चेंजेस नहीं, पुराना हो चुका है ये। तो हम कह सकते हैं फॉरेक्स में जो आपका लेट कैंसिलेशन था, उस लेट कैंसिलेशन के अंदर जो 15 डेज़ का टाइम दिया करते थे ऑटोमेटिक कैंसिलेशन का, वो आपका कितने डेज में पहुंच गया है, 3 डेज में। हाँ, अब जो नया क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, अभी तक एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा है इस पे, जब अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो क्वेश्चन को अमेंड किया जाएगा, पुराना क्वेश्चन आपको एज इट इज अब आपका आने वाला नहीं है। हाँ, अगर आपको दिख, दिख लगता है कि किस तरीके का क्वेश्चन हमें दिख सकता है एग्जाम में, वो देखना है, तो मैं इसके अमेंडेड क्वेश्चन आपको इस PDF के अंदर अटैच करके आपको दे दूंगा, जो आपको इस डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे इस वीडियो का, वो आपको अमेंडेड क्वेश्चन में आपको अमेंड करके क्वेश्चन दे दिया आपको।
अमेंडेड क्वेश्चन PDF आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं बिना कुछ विलंब किए हुए, वो जो नए कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन जो डाला इंस्टीट्यूट ने उस पर हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो ये था interest rate future. Interest rate future already पढ़ा हुआ, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि एफआरए जो था ओटीसी ट्रांजैक्शन ट्रांजैक्शन होते थे। एफआरए जो होते थे फॉरवर्डेड एग्रीमेंट, ये वन टू वन डील हुआ करता था और यही अगर एक्सचेंज में जाते थे तो उसको हम लोग इंटरेस्ट रेट फ्यूचर बोलते थे। लेकिन हमने जो पढ़ा था पहले, जो पहले आप लोगों ने जो पढ़े थे वो था लिबोर या मिबोर या लाइबोर माइबोर भी बोलते कुछ लोग। तो ये जो लिबोर एंड मिबोर, इसको बेस बना के आपने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को सेटलमेंट किया था। आपको याद होगा तो फ्यूचर का जो प्राइस निकालते थे इस केस में, जिसमें अंडरलाइंग इसका बनता है मिबोर एंड लिबोर, उसका जो फ्यूचर प्राइस आपने कैलकुलेट किया था वो फ्यूचर प्राइस निकाला होगा, आपको याद आ रहा होगा हंड्रेड माइनस इंटरेस्ट रेट। इसका मतलब क्या होता है कि अगर मार्केट में मान लीजिए लाइबोर या माइबोर इंटरेस्ट रेट चलता है आपका फाइव परसेंट का, तो उस केस में फ्यूचर का जो प्राइस बनते थे ना, उस केस में जो हमारा फ्यूचर का प्राइस बनता था, मैं बस ये रिपीट कर दे रहा हूँ ताकि थोड़ा सा लिंकेज बन जाएगा आपका। फ्यूचर का प्राइस हम लोग कैलकुलेट करते थे हंड्रेड माइनस फाइव, ये हो जाता है नाइन्टी फाइव का। ओके, अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट हो जाता है मान लीजिए टेन परसेंट, चलो एट परसेंट कर देते हैं। अगर मार्केट में रेट हो जाता है एट परसेंट का तो उस केस में आपका फ्यूचर का प्राइस हो जाता था नाइन्टी टू। हमने वहाँ पे ये पढ़ा था कि देखिए अगर किसी को बोरोविंग करना है तो बोरोवर को कब फ़ायदा होता है बताइए। बोरोवर को बेनिफिट होता है जब मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, ठीक है, और नुकसान होता है इस केस में क्या होता है, उसको गेन होता है, और मार्केट में अगर इंटरेस्ट रेट घटता है तो उस केस में उसको लॉस होता है, ये हमने पढ़ा था। और अगर डिपॉजिटर होगा तो डिपॉजिटर के लिए याद होगा आपको कि डिपॉजिटर को कब फ़ायदा होता है, जब मार्केट नीचे जाता है तो वो गेन करता है, और जब मार्केट ऊपर जाता है तो उसको क्या होता है, लॉस होता है। और उसी तरीके से एफआरए के अंदर आपने क्या चेक किया था बताओ, एफआरए में और फ्यूचर में दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस था आपका। मैं बस रिवीजन करा दे रहा हूँ ताकि थोड़ा सा लिंकेज होगा नए कॉन्सेप्ट पे जो जा रहे। एफआरए की जब बात कर रहे थे तो बोरोवर को एफआरए बाई करना होता था और फ्यूचर को, सॉरी, बोरोवर को फ्यूचर सेल करना होता है। और एफआरए यहाँ पे क्या होता था बताइए, डिपॉजिटर सेलर होता था एफआरए का, लेकिन यहाँ पे कौन होता था, वो बायर होते थे, उसको बाई करना होता है। और बाद में जाके वो क्लोज करने के लिए ये इसका एंट्री होते हैं, यानी कि बोरोवर का एंट्री इससे होगा स्टार्टिंग में, ये इससे एंट्री होंगे उनका। और जाके यहाँ पे जो एग्जिट होते हैं वो एग्जिट के केस में क्या करेगा बताइए, एग्जिट के केस में बाई करेंगे, वो एग्जिट के केस में यहाँ पे सेल करेंगे, और then जाके जो डिफरेंस होगा वो उनका लॉस गेन हो जाएगा। तो क्या होगा देखो, यहाँ पे या तो बाई करेंगे या तो यहाँ पे सेल करेंगे। अगर वहाँ बाई करेंगे तो यहाँ सेल करेंगे, इतने पे बाई करेंगे अगर वो पहले से सेलर है तो, यानी कि पहले अगर आपने सेल किए हो तो बाद में बाई करके क्लोज करोगे। ये मान लीजिए ये जो आपका टाइम पीरियड जाता है ये फ्यूचर का रेट है।
ठीक है, जब आप ये इंटरेस्ट रेट आज जब आप फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट करने गए, क्योंकि आपको ये सब पता है डेरिवेटिव में ऑलरेडी फ्यूचर आपने पढ़ा हुआ है, मैं फ्यूचर आपको नहीं पढ़ा रहा हूँ अभी, बस सिर्फ आपको एक रिवीजन करा दिया। मैंने सोचा कि चलो आपको इतना रिवीजन हो जाएंगे, then अगर आपको ये Bond Future कराऊंगा तो आपको थोड़ा सा लिंक कर पाओगे कि ये बिल्कुल ही डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, डिफरेंट सेटलमेंट चलते हैं मार्केट में, डिफरेंट मैकेनिज्म है इसके सेटलमेंट के लिए, जिस पे नया क्वेश्चन डाला गया है। तो ऐसा ना हो कि आपको लगे कि मई 2020 में ये क्वेश्चन Bond Future का दिख जाए और आपको लगे कि हो नहीं पाया, इसीलिए ये अपडेट दे दे रहा हूँ। तो ये सब कुछ आपने नया कुछ भी नहीं किया इसमें, ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो ये था अलग माइबोर या लाइबोर या मिबोर लिबोर पे बेस्ड जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर था, हमने उसकी बात किया। अब हम आगे बढ़ते हैं, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर बॉन्ड का भी हो सकता है। एनएससी में ये ट्रेड होता है, एनएससी पे अगर आप जाओगे तो आपको दिख जाएगा Bond Future ट्रेड होते हुए। अगर मैं कोशिश करूँ थोड़ा देर जाने के लिए तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखो जब आप मार्केट डेटा पे, मार्केट डेटा पे जब ये डेरिवेटिव मार्केट पे जाते हो, यहाँ पे डेरिवा-, डेरिवेटिव मार्केट पे जब क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ दिख रहा होगा राइट हैंड साइड में, ये वाले पोर्शन जो है, ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव दिख रहा है ना। तो ये इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव जो है मार्केट में ट्रेड होता है। मैंने इस इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव पे क्लिक कर दिया, ये देखिए कितने सारे यहाँ पे बॉन्ड ट्रेड होता है। ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी का, ये सारे Bond Future है। ये जो Bond Future मार्केट में जो ट्रेड होती है इसका सेटलमेंट मैकेनिज्म जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, उसी चीज़ों को जानना है, उसी पे बेस्ड आपका क्वेश्चन आया, आया हुआ है रिसेंट पास्ट में। इंस्टीट्यूट ने डाला है, एग्जाम में नहीं आया हुआ है, ये एमटीपी में डाला है इंस्टीट्यूट ने अभी। तो चलिए अब हम जो बात करें वो है हमारा Bond Future का, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, ऐसा फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जिसके अंदर बॉन्ड जो होगा वो अंडरलाइंग होगा। याद करेंगे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में क्या करते हैं हम लोग, सोचिएगा। आज हम, अ, एंटर करते हैं कॉन्ट्रैक्ट, ये आज के डेट पे दो पार्टी मिलके, मान लीजिए एक पार्टी ए ये है, एक पार्टी बी है, ये दोनों मिलके एक शर्त लगाते हैं। आपने सोचा हो, पहले देखा होगा कि अच्छा एक शेयर खरीदने बेचने के लिए हम लोग शर्त लगाया करते थे, तो वो था आपका इक्विटी का फ्यूचर। जब आप इन निफ्टी फ्यूचर, निफ्टी के लिए खरीदने बेचने की शर्त लगाते थे तो हो जाता था निफ्टी फ्यूचर। वैसे जब कमोडिटी की बात करते थे, गोल्ड गोल्ड सिल्वर खरीदने बेचने की अगर शर्त लगाते थे वो हो जाता था कमोडिटी फ्यूचर। वैसे अगर बॉन्ड खरीदने बेचने का अगर शर्त लगाया जाए आज के रेट पे, और वो खरीदा बेचा कब जाएगा फ्यूचर के डेट पे, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, Bond Future. तो मान लीजिए मिस्टर ए ने बोलता कि चलो ठीक है, मिस्टर ए ने बोला कि मैं बेचूंगा, इसने सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और इसने बाई करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो क्या खरीदा बेचा जाएगा, बॉन्ड खरीदने बेचने का शर्त लगा लिया। कौन सी टाइम पे, मान लीजिए यहाँ पे बोलता है कि ठीक है जी थ्री मंथ के टाइम पे। वैसे रूल मार्केट का बॉन्ड के लिए डिफरेंट अलग चल, डिफरेंट रूल चलते हैं मार्केट में, शेयर के जैसे नहीं है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो अब क्या होगा बताइए, एक्सपायरी पे जाओगे, जो भी एक्सपायरी डेट होगा उस एक्सपायरी पे जाके आपको क्या करना है बताइए, मिस्टर ए को मिस्टर बी को। ए डिलीवरी देंगे बॉन्ड का, किसको? मिस्टर बी को, और बस कॉन्ट्रैक्ट सेटलमेंट हो जाएंगे। अब कुछ लोग बोलेंगे कि क्या सर डिलीवरी होता है यहाँ पे बॉन्ड क्या नहीं होता है? जैसे इक्विटी मार्केट में क्या होता था, आज से दो साल पहले सारे कैश सेटलमेंट होती थी, डिफरेंस सेटलमेंट किया जाता था, लेकिन आज अगर देखोगे तो मार्केट में जो डिलीवरी होते हैं वो आज के डेट पे इक्विटी शेयर की डिलीवरी के साथ सेटलमेंट होती है फ्यूचर का। यानी कि अगर आपने फ्यूचर बेच दिया और अगर एक्सपायरी तक अगर आपने स्क्वायर अप नहीं किया तो आपको शेयर का डिलीवरी देने पड़ेंगे, और अगर आपने बाई कॉन्ट्रैक्ट किया है तो एक्सपायरी पे जाके आपको शेयर लेने पड़ेंगे। फिर कुछ लोग बोलेंगे सर कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू तो बहुत बड़ा होता है फ्यूचर का, तो क्या वो डिलीवरी लेने पड़ेंगे? हाँ जी, वो सारा काम आज के रेट पे करना होता है। अब रहा सवाल क्या बॉन्ड में बॉन्ड की डिलीवरी होती है या नहीं होती है? बॉन्ड की डिलीवरी होती है, लेकिन यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है वो ऐसे बॉन्ड के अंदर कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है जो बॉन्ड मार्केट में एग्जिट नहीं करता, एग्जिस्ट नहीं करता है। अब थोड़ा ध्यान से सुनते जाएंगे, मैं सिर्फ Bond Future का रूल्स एंड रेगुलेशन बता रहा हूँ, जिस रूल्स एंड रेगुलेशन के बेसिस पे जो अभी एमटीपी के अंदर में जो पीछे क्वेश्चन डाला है वो आपको क्वेश्चन आपको आराम से सॉल्व कर सकते हो। क्या है, ध्यान से सुनिए। जैसे इक्विटी शेयर के अंदर क्या होता था, आपने अगर बोला कि रिलायंस के फ्यूचर, रिलायंस का फ्यूचर खरीदा बेचा, तो इसका मतलब हो गया कि एक्सपायरी पे जाके रिलायंस इंडस्ट्रीज के इक्विटी शेयर के सेटलमेंट किए जाएंगे, डिलीवरी किया जाएगा। Bond Future के अंदर क्या होता है, दो पार्टी ऐसे बॉन्ड में कॉन्ट्रैक्ट एंटर करता है जो बॉन्ड मार्केट में एग्जिस्ट ही नहीं करता, है ही नहीं मार्केट में, जो है ही नहीं उस बॉन्ड पे शर्त लगा लिया जाता है, यानी कि वो नोशनल बॉन्ड पे आज शर्त लगाते हैं। बोलोगे सर ये तो बड़ी गड़बड़ बात है, आप कह रहे हो कि मैं बॉन्ड खरीदूंगा, एक कहता है बॉन्ड बेचूंगा, शर्त लगाया मान लीजिए थ्री मंथ बाद के लिए, और जब थ्री मंथ बाद मार्केट में गए तो वहां पे बॉन्ड एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो हम देंगे क्या? तो यहाँ पे एक्सचेंज ने क्या किया है, इस सेट ऑफ बॉन्ड ऑलरेडी बना के रखा हुआ है जो मार्केट में एग्जिस्ट करता है, जो मार्केट में है, रियली है। यहाँ क्या होता है, शर्त लगाया जाता है ऐसे बॉन्ड के अंदर जो मार्केट में एग्जिस्ट नहीं करता, यानी कि नोशनल बॉन्ड के अंदर आज शर्त लगाते हैं। जब एक्सपायरी पे जाते हैं तो सेलर, याद रखेंगे सेलर को बॉन्ड देना है और बायर को बॉन्ड मिलना है। कौन सी डेट पे जाके? एक्सपायरी पे, शर्त के मुताबिक। जब एक्सपायरी पे पहुंचते, जब सेलर को बॉन्ड की डिलीवरी देना है तो सेलर जाते हैं मार्केट में और कोई भी बॉन्ड खरीद के उसको डिलीवरी दे देते हैं। बोलोगे कोई भी बॉन्ड कैसे दे देगा? ऐसे ही रूल है मार्केट के अंदर, कोई भी बॉन्ड उठा के दे देगा। मतलब क्या हो पता है, मैंने आज शर्त लगाया कि रिलायंस के शेयर मैं आपको बेचूंगा तीन महीने बाद, आफ्टर थ्री मंथ में रिलायंस के शेयर आपको बेचूंगा। मान लीजिए हमने रेट तय कर दिया ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, चलो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मोटा मोटा याद रखने के लिए। मैंने क्या किया, आज मैंने शर्त लगाया कि मैं आफ्टर थ्री मंथ रिलायंस का शेयर आपको बेचूंगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में, और जब हम एक्सपायरी पे गए तो हम कहते हैं ना भाई ना, हम एक्सपायरी पे हम पहुँच चुके हैं, हम तो रिलायंस के शेयर नहीं देंगे, हम तो आपको एच डी एफ सी का शेयर दे देंगे, H D F C bank का शेयर दे देते हैं। भाई ऐसे थोड़ा ना होता है, अगर ऐसा होता तो फिर एक काम करते हैं, बैंक निफ्टी बेचने का शर्त लगा देते हैं और जब डिलीवरी देना होगा तो निफ्टी को डिलीवरी दे देंगे। हम क्या करते हैं, हम बेचने की शर्त लगाते हैं कि हम कहते हैं कि चलो आईपैड आपको बेचूँगा, हमने शर्त लगा लिया, और जब एक्सपायरी पे गए तो हम बोलते हैं ये लो कैलकुलेटर। भाई ऐसे तो कोई शर्त होता नहीं है, ऐसा ही चलता है बॉन्ड के साथ। बोलोगे ये तो सर बड़े बहुत नाइंसाफी है, फिर तो बायर को नुकसान हो जाएगा। कहते हैं बायर को भी नुकसान नहीं होगा, ध्यान से सुनिए कैसे। शर्त लगाया गया, ये बॉन्ड कैसा था बताइए, ये बॉन्ड था नोशनल, जो कि मार्केट में था ही नहीं। पहुँचे एक्सपायरी डेट पे, मिस्टर ए के कहते हैं कि चलो एक काम करना है, मुझे डिलीवरी देना है। अरे वो बॉन्ड तो था ही नहीं जिस पे हमने शर्त लगाया था। अब बॉन्ड का कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे डिसाइड करोगे? मान लीजिए ये बॉन्ड जो था वो था 7.5% फाइव ईयर मैच्योरिटी वाले, 7.5% का कूपन 5 ईयर मैच्योरिटी वाले। हम जाते हैं यहाँ पे और हम क्या करते हैं, मार्केट से एक बॉन्ड खरीद लेते हैं 5% कूपन वाले। बोलोगे तो नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है हाई कूपन बॉन्ड की प्राइस क्या होता है, ज़्यादा होता है। जिसका कूपन अगर ज़्यादा होगा, बड़ा होगा अगर, तो उसका बॉन्ड का प्राइस जो होते हैं ना मार्केट में बड़ा होता है, और जिसका कूपन रेट लो होगा ना उसके मार्केट में प्राइस जो होते हैं वो छोटा होता है। इतना तो आपको पता है, ये तो बॉन्ड वैल्यूएशन में बहुत एनालिसिस करके पढ़ा हुआ है। ओके, तो अब यहाँ पे क्या होता है, जो ये सेलर है, ये सेलर जो है मिस्टर ए, ये तो चाहेगा कि सस्ता से सस्ता, घटिया से घटिया बॉन्ड हम उसको डिलीवर करके दे दे, और ये अलाउ करता है एक्सचेंज। आप बोलोगे सर एक्सचेंज ऐसे कैसे अलाउ कर सकता है, ये बायर को तो फिर क्या होगा बताइए। शर्त लगाया था मान लीजिए हजार रुपये का, यहाँ पे शर्त लगाया गया था, ये जो बॉन्ड खरीदने की बात किया गया था मान लीजिए हजार रुपये पे, थाउजेंड रुपीज पे शर्त लगाया था। अब ये जाता है मार्केट से पाँच सौ रुपये का बॉन्ड खरीद के, पाँच सौ रुपये का बॉन्ड खरीद के और उसको दे दिया करता है। तो फिर तो क्या होगा बताइए, मिस्टर बी यानी कि जो बायर है उसको नुकसान नहीं हो गया, थाउजेंड रुपीज इसको पे करना पड़ेगा। कितने रुपये पे करना पड़ेगा बताओ, थाउजेंड रुपीज कॉन्ट्रैक्ट के तहत। और इनको कौन सी बॉन्ड का डिलीवरी दे दिया, ये घटिया बॉन्ड 500 में खरीद के मिस्टर ए ने मिस्टर बी को डिलीवरी दे दिया। जैसे मैंने अभी बोला, मैं एक शर्त लगाता हूं कि आफ्टर थ्री मंथ आपको ये आईपैड में बेचूँगा, और जब थ्री मंथ बीत जाता है तो मैं आपको कैलकुलेटर उठा के खरीद के दे देता हूँ डिलीवरी में। बोलोगे सर ये तो बिल्कुल ही इलॉजिकल, ऐसे तो होना ही नहीं चाहिए। मैं भी कहता हूँ बिल्कुल नहीं होना चाहिए, लेकिन यही रूल चलता है मार्केट के अंदर। अब क्या करोगे बताओ? तो बोलोगे फिर तो कुछ तो करना पड़ेगा ना एक्सचेंज को, नहीं तो फिर बायर तो ऐसा शर्त लगाएगा ही नहीं कभी, कभी ये Bond Future में तो कभी ट्रेड ही नहीं होगी। बिल्कुल ट्रेड होता है, आपको दिखेगा वहां पे ट्रेड होते हुए भी दिखेगा। तो मुझे बताइए कौन सी बेवकूफ बायर होगा जो खरीद इसमें शर्त लगाएगा, क्योंकि बायर को पता है अगर सेलर के पास चॉइस आ गया तो वो हमेशा घटिया से घटिया, सस्ता से सस्ता बॉन्ड खरीद के और उनको दे देंगे।
तो इस केस में कुछ एडजस्टमेंट किया गया है, यही चीज आपको मेनली जानना है। तो ध्यान से देखिए, ये जो मैंने बोला है कि अभी 5% कूपन बॉन्ड खरीद के दे दिया है, इसके लिए कुछ सेट ऑफ एलिजिबल बॉन्ड का सेट बनाया गया है कि कौन-कौन सी जो मर्जी बॉन्ड मार्केट से खरीदोगे तो मार्केट में अवेलेबल तो होंगे। हाँ जी, कौन-कौन सी मार्केट में बॉन्ड अवेलेबल है इसका सेट ऑफ सेट जो है वो, आ, एक्सचेंज आपको डिक्लेयर करके देता है कि देखो हमारे पास इतने सारे बॉन्ड है, इसमें से कोई भी बॉन्ड आप उठा के दे सकते हो। तो जो एलिजिबल बॉन्ड होंगे वो सी बॉन्ड में से कोई भी बॉन्ड आप खरीद के दे सकते हो। अब मान लीजिए एलिजिबल बॉन्ड में 5% बॉन्ड भी है, कुछ 6% बॉन्ड भी है, कुछ seven percent point five percent coupon bond भी है, कुछ 9% बॉन्ड भी है, 10% बॉन्ड भी है। आपको पता है इसका जो बॉन्ड प्राइस होगी, इसका जो बॉन्ड प्राइस होगी, मान लीजिए इसका बॉन्ड प्राइस 1000 रुपये के आसपास बन रहा था, क्योंकि हमने इसी बॉन्ड को डिलीवरी करने की बात किया था। लेकिन होगा क्या, मार्केट में 600 वाले मान लीजिए 900 में चल रहा है, ये 500 वाले जो है, चलिए 5% वाले को हमने 500 ले लिया था, बहुत ज़्यादा छोटा कर दिया था, इतना भी छोटा नहीं करना है, से 800 का हो जाता है। यानी कि इसका बॉन्ड का प्राइस कितना का था बताइए, 800 का। ये बॉन्ड था हमारा 1100 का, ये बॉन्ड है हमारा 1200 का। अब आप मुझे बताइए ये बॉन्ड की डिलीवरी देनी चाहिए थी, क्यों? क्योंकि इसी बॉन्ड का क्या किया गया था यहाँ पे, कॉन्ट्रैक्ट किया गया था। लेकिन अब ये देखो मिस्टर बी भी क्या करेगा, बोलेगा कि देख भाई तू वो बॉन्ड नहीं दे रहा है जो तुमने कॉन्ट्रैक्ट किया था। कॉन्ट्रैक्ट किया था तुमने कौन सी बॉन्ड देने का, 7.5% का, तो तुम ये बॉन्ड दोगे तो मैं 1000 रुपये दूंगा, अगर तुम ये बॉन्ड नहीं दोगे तो मैं तुम्हें 1000 रुपये नहीं दूंगा, ये मैं तुम्हें 1000 रुपये नहीं दूंगा। तो फिर क्या देगा तू भाई? देखो जो बॉन्ड दोगे उसके हिसाब से हम प्राइस एडजस्टमेंट करके देंगे। बोलोगे कैसे दोगे भाई? तो कहते देखो तुम अगर 5% वाले बॉन्ड मुझे दोगे तो इसका प्राइस होना चाहिए था 800, तो मैं क्या करूंगा पता है, ये 1000 ना देके 1000 मल्टीप्लाई बाई मल्टीप्लाई बाई 0.80 दूंगा, मैं 800 रुपीज ही तुम्हें दूंगा। आप बोलोगे अच्छा, इसका मतलब दो चीज आ गए अब यहाँ पे, याद रखिएगा कभी भी कोई रूल बनते हैं ना तो एक के फेवर में नहीं बनता है। मार्केट जो होते हैं वो इक्वली जस्टिफिएबल होना चाहिए दोनों के लिए, ऐसा नहीं है कि एक के फेवर में दे दोगे दूसरा का नहीं। जैसे सेलर को बोला कि कोई भी बॉन्ड खरीदो और सामने वाले को चिपका दो, तो मिस्टर बी को भी ये बोला कि तुम उतना ही पे करना जितना तुम, जितने वैल्यू का तुम्हारे को बॉन्ड मिलता है, तुम कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू भी मत पे करना। इसका मतलब क्या हुआ, देखो सेलर को चॉइस दिया कि जो मर्जी एलिजिबल बॉन्ड में से कोई भी बॉन्ड खरीदो और सामने वाले को डिलीवरी दे दो, तो वो भी सामने वाले पार्टी पेमेंट में, पेमेंट में उसके एडजस्टमेंट कर दिया। कहते देख भाई तू भी जो कॉन्ट्रैक्ट किया था कमिटेड प्राइस मत पे करना सामने वाले को, तो फिर क्या पे करोगे? कहते तुम्हें प्राइस को एडजस्टमेंट कर देना, अगर घटिया बॉन्ड देगा तो तुम कम पे करना, बढ़िया बॉन्ड देगा तो तुम ज्यादा पे करना। समझ में आ गया बात? इसका मतलब क्या हो गया, दो जगहों पे यहाँ पे एडजस्टमेंट हुई।
एक जो एलिजिबल बॉन्ड जो है उसके प्राइस के बेसिस पे उसके जो 7.5% कूपन जो हमने लिया है उसका प्राइस कंपैरिजन करने के लिए एक कन्वर्जन फैक्टर डिक्लेयर करके देता है और वो एक्सचेंज देता है, हमें कोई इसकी जरूरत नहीं है। क्या बोलते हैं इसको? इसको एक एडजस्टमेंट फैक्टर या कन्वर्जन फैक्टर भी बोल सकते हो, वो आपको प्रोवाइड करेंगे। कौन प्रोवाइड करेगा? आ, क्या कहते हैं? एक्सचेंज। तो देखिए कैसे कन्वर्जन फैक्टर कुछ नहीं है, वो प्राइस को कंपेरेबल बनाता है, प्राइस को कंपेरेबल बनाता है और कुछ नहीं है। ये जो कन्वर्जन फैक्टर है, देखो ध्यान से, जिस कन्वर्जन फैक्टर की हम बात कर रहे थे वो ये कन्वर्जन फैक्टर है, ये आपको नहीं निकालना है, वो एक्सचेंज निकाल के देते हैं। जैसे इस घटिया बॉन्ड का मार्केट में प्राइस कितना होना चाहिए बताइए, 800। तो कहते हैं कि देखो, वैसे मैं बता दूं, एक्सचेंज ने एक बेंचमार्क बना रखा है कन्वर्जन फैक्टर निकालने के लिए, that is this 7.5% coupon, वो भी सेमी एनुअल कूपन 7.5% वाले बॉन्ड के प्राइस के बेसिस पे कंपेरेबल बना के और तब कन्वर्जन फैक्टर निकाल के देता है। ये सारे आपको रूल्स के अंदर मिल जाएगा एनएससी के वेबसाइट पे, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के वेबसाइट पे जाओगे तो ये सारे कुछ आपको लिखा हुआ मिल जाएंगे। इवन सेटअप एलिजिबल बॉन्ड भी देगा, वहां पे क्लियरली लिख के दिया है कि एक्सचेंज आज के डेट पे जो आपको कन्वर्जन फैक्टर इंडिकेट करते हैं या आपको जो कम्युनिकेट करते हैं वो करते हैं 7.5% सेमी एनुअल कूपन बॉन्ड के लिए। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, देखिए कि देखो भाई 800 बॉन्ड वाले तुम डिलीवरी करके दे रहे हो तो 800 डिवाइडेड बाय 1000, ये देखो 800 का बॉन्ड दे रहे हो, 1000 रुपीज का बॉन्ड आपके प्राइस थी, इसका मतलब कन्वर्जन फैक्टर यहाँ पे कर दिया जाएगा कितना, 0.80। अगर 900 वाले बॉन्ड है तो कन्वर्जन फैक्टर हो जाएगा 9, अगर 1000 वाले ही बॉन्ड है तो कन्वर्जन फैक्टर हो जाएगा 1, और 1100 वाले बॉन्ड है तो कन्वर्जन फैक्टर हो जाएगा 101, और ये हो जाएगा देखो 1.20। तो कुछ नहीं है, आप मुझे बताओ एक्सचेंज ने ये आपको निकाल के दे दिया तो कन्वर्जन फैक्टर को क्या करेंगे बताओ, प्राइस में एडजस्टमेंट करेंगे। बायर कहता है देख तू घटिया बॉन्ड दे रहा होगा तो तुम्हारा कन्वर्जन फैक्टर पहले से ही कम होगा, तो हम उतना परसेंट ही आपको पे करेंगे। मतलब क्या हुआ, अगर मान लीजिए कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस हमारा 1000 रुपीज का था देने का, कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस अगर 1000 देने का था तो हम सिंपली कहते हैं 1000 हम आपको नहीं देंगे, 1000 का ओनली 80% देंगे हम आपको। फिर तो बढ़िया है भाई, तो फिर बात तो बन गई। कैसे बताओ, तुम 800 वाले तुम मुझे बॉन्ड खरीद के दे रहे हो तो मैं तुम्हें पूरा प्राइस नहीं दे रहा, मैं तुम्हें 800 ही दे रहा हूं। तो बोलोगे क्या फायदा क्या नुकसान, अगर इसमें डिफरेंस होगा तो आपका फायदा नुकसान होगा। मैं अभी इक्वल अमाउंट ले रहा हूं, नो प्रॉफिट नो लॉस वाले मैंने एग्जांपल लिया है। अब होगा क्या इसमें, मान लीजिए कन्वर्जन फैक्टर 0.81 ना होके point eight, sorry eight zero ना होके एट वन था, तो 810 पे करना पड़ेगा मिस्टर बी को और मिलेगा उसको 5% कूपन वाले बॉन्ड। तो उस केस में मिस्टर बी को क्या हो जाएगा, 10 रुपीज का नुकसान होगा। कभी ऐसा भी तो हो सकता है 0.81 ना होके 0.79 हो जाए, तो फिर आपको 10 रुपीज का फायदा हो जाएगा बायर को। तो इसमें कन्वर्जन फैक्टर और जो मार्केट में प्राइस होगी वो एग्जैक्टली इक्वल नहीं होगा। हमने जो भी एग्जाम्पल लिया उसमें एट बीपी पे रख दिया है, इसीलिए आपको इक्वल दिख रहा होगा। अब क्या होगा देखो, मान लीजिए मिस्टर ए ने इनको अच्छे बॉन्ड डिलीवर करके दिया, मिस्टर ए ने मार्केट से खरीदा, मान लीजिए अच्छे बॉन्ड खरीदा जो किसका 9% कूपन वाले बॉन्ड दिया उसको, तो अगर 9% कूपन वाले बॉन्ड देगा तो आप मुझे बताइए इसको तो मार्केट से ज़्यादा महँगा खरीदना पड़ेगा, कितने में खरीदना पड़ेगा? 1100 में। तो फिर लेकिन कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस तो कितने का था? 1000 का था। कोई बात नहीं, मिस्टर बी को पे करना पड़ेगा कन्वर्जन फैक्टर को एडजस्टमेंट करके, इसका मतलब उनको उस केस में जो पे करना पड़ेगा 1000 मल्टीप्लाई बाय 1.1 तो 1100 पे करना पड़ेगा, अगर नो प्रॉफिट नो लॉस वाले मैंने एग्जांपल जो लिया उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन एग्जैक्ट जो कन्वर्जन फैक्टर होगा वो इतना नहीं होगा, थोड़ा सा अप डाउन आपको मिलेगा टाइम वैल्यू एडजस्टमेंट करने के साथ, तो उससे आपको लॉस गेन नजर आ सकता है। इस तरीके से पूरे के पूरे मैकेनिज्म जो है ये Bond Future का चलता है मार्केट के अंदर, यही इसका बेस कॉन्सेप्ट था। इसमें आपने क्या-क्या चीज देखा? कुछ नहीं, सिंपल सी बात भाई, हम शर्त लगाएँगे किसी भी बॉन्ड में डिलीवरी देंगे कोई भी बॉन्ड, ये अलाउड है। अगर आप घटिया बॉन्ड करोगे तो उसका कन्वर्जन फैक्टर घटिया ही दे रखा होगा, वो सारे एक्सचेंज का काम है। एलिजिबल बॉन्ड भी एक्सचेंज ही देता है और जो कन्वर्जन फैक्टर है वो भी एक्सचेंज आपको कम्युनिकेट कर देते हैं। एक्सपायरी पे डाके आप कौन सी बॉन्ड दे रहे हो उस बॉन्ड का कन्वर्जन फैक्टर प्राइस में एडजस्टमेंट हो जाएगी और जितने पे आप खरीदोगे उतने में आप खरीद के दीजिए। तो आपको जो देखा जाए तो सेलर का लॉस गेन कैसे निकाला जाएगा बताइएगा। सेलर का लॉस गेन कैसे निकालोगे? जो बॉन्ड का सेलर था उसका लॉस गेन क्या होगा सोच के बताओ भाई। जितना आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था, कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस जितने में था, आपने कॉन्ट्रैक्ट प्राइस जितना था आपका, उसमें कन्वर्जन फैक्टर ले लो, ये आपको मिलेगा बायर से, और आपने जो बॉन्ड दिया है उसके लिए बॉन्ड का जो प्राइस होगा जितने में खरीदोगे वो माइनस कर दीजिए, यही आपका क्या हो जाएगा सेलर का प्रॉफिट अब्लिक लॉस। अब आप मुझे बताइए ये जो सेट ऑफ बॉन्ड था, एलिजिबल सेट ऑफ बॉन्ड, उसके अंदर चीपेस्ट बॉन्ड ही डिलीवर करोगे ना आप। मान लीजिए मैं सेलर हूं, याद रखिएगा ये पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से, कौन सी सेलर, जो बॉन्ड को सेल किया है, जिसको सेल बॉन्ड का डिलीवरी देना है, वो हमेशा ऐसा बॉन्ड डिलीवर करने की कोशिश करेंगे जो उनके लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद होगा। तो सबसे ज्यादा फायदेमंद कब होगा बताइए? या तो प्रॉफिट बहुत ज्यादा हो जाए या लॉस मिनिमम हो जाए। इस केस में जो होता है वो बॉन्ड को सेलेक्ट करेगा और एलिजिबल सेट ऑफ बॉन्ड जो है उसमें से सबसे सस्ता बॉन्ड ही खरीद के और बायर को डिलीवर करेगा। तो ये जो सबसे सस्ता बॉन्ड है इसी को बोला जाएगा चीपेस्ट बॉन्ड टू डिलीवर, ठीक है, चीपेस्ट बॉन्ड टू डिलीवर इस तरीके से नेम दिया गया है। ये सब वर्ड आपको मिलेंगे। चलिए, तो जो हमने बताया है कॉन्सेप्ट हमारा खत्म हो चुका है, बस चीपेस्ट बॉन्ड ढूंढ के और डिलीवर कर देना है। यही चीज आपको एक क्वेश्चन में आया हुआ है। तो देखो कितना आसान है, पढ़िएगा एक बार, रीड करिएगा, ये आपको PDF मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा। रीड करते हैं। Under Bond Future two parties enter into a contract to buy और sell notional bond which does not exist in the market. जो मार्केट में एग्जिस्ट ही नहीं करता है उसके अंदर शर्त लगाया जाता है। On expiry date seller of contract, seller of contract मतलब जिसने Bond Future बेचा है, has to give delivery of bond to buyer future, उसको तो डिलीवरी देने पड़ेंगे बॉन्ड का। अच्छा, now question arises, how can give delivery of that bond which does not exist in the market. जो मार्केट में एग्जिस्ट ही नहीं करता उसका डिलीवरी कैसे दोगे? There are few bonds which exist in the market, we find list of these bonds on NSE website. आपको मिल जाएगा कि कौन-कौन सी बॉन्ड जो है डिलीवरेबल बॉन्ड है, वो सेट ऑफ बॉन्ड जो है वो आपको मिलेगा, उसी बॉन्ड में से किसी को भी खरीद के आप दे सकते हो। ये सब कुछ लिखा हुआ है, जो मैंने बोला है वही चीज़ है। आप देखिए हाई कूपन होगा तो उसका मार्केट में हाई प्राइस होगा, लो कूपन होगा तो मार्केट में लो प्राइस होगा। हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया कि देखिए, अच्छा कूपन लो है तो प्राइस उसका लो होगा और कन्वर्जन फैक्टर भी लो होगा। कन्वर्जन फैक्टर क्या है बताइए, कंपेरेबल प्राइस है। हमने बोला है to make them comparable NSE declares conversion factor. वो कन्वर्जन फैक्टर आपको बता रही है, कुछ नहीं है। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने एग्जांपल में भी लिख के दे दिया है कि मान लीजिए 7.5% का सेमी एनुअल बॉन्ड है, उसका मार्केट में प्राइस 102 है। इसी को कंपेरेबल बना के आपको सारे कन्वर्जन फैक्टर निकाले जाएंगे, क्योंकि मार्केट में 7.5 को आज के रेट पे बेंचमार्क बनाता है। तो ये 702 है तो इसका कन्वर्जन फैक्टर हमेशा 1 होंगे। देखिए 5% कूपन होगा तो अगर मान लीजिए उसका मार्केट में 95 है तो उसका कन्वर्जन फैक्टर कितना हो जाएगा, इसको 102 के कंपेरेबल बना दो तो आपका मार्केट में कन्वर्जन फैक्टर हो जाएगा 0.9314। अगर ये 10% एनुअल कूपन बॉन्ड है तो उसका कन्वर्जन फैक्टर हो जाएगा 1.0। ये हमें नहीं करना है, ये डिक्लेयर करके देते exchange. Conversion factor calculates NSE and informs it to trader. Trader को इन्फॉर्म कर देता है कि ये है आपको एनएसई की वेबसाइट पे मिल जाएगा। ठीक है, अब बताओ लॉस गेन कैसे निकाले जाएंगे। देखो लॉस गेन जो होता है सेलर ऑफ बॉन्ड के लिए वो ये होता है कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस कितने का था, उसमें कन्वर्जन फैक्टर क्या है, क्योंकि बायर से उतना मिलेगा और आपने बॉन्ड खरीदने में कितना पैसे खर्चा किया इतने का। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको क्या किया है, एक डायग्राम के थ्रू दिखा दिया है कि देखो मार्केट से एलिजिबल बॉन्ड आप खरीदते हो, इसको बॉन्ड को डिलीवरी देते हो, वहां से आपको कॉन्ट्रैक्ट प्राइस मिलते हैं। कॉन्ट्रैक्ट प्राइस पूरा नहीं मिलेगा, एडजस्टेड प्राइस मिलेगा। एडजस्टेड प्राइस निकालोगे कैसे, जितने में कमिटमेंट किया था उसका कन्वर्जन फैक्टर ले लोगे, काम बन जाएगा। ठीक है, प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, एडजस्टेड प्राइस माइनस बॉन्ड। यही क्वेश्चन है। हाँ, Cheapest to Deliver Bond, एक वर्ड आपको मिलेगा Cheapest to Deliver Bond. कौन सी बॉन्ड होगा जिसमें सेलर को सबसे ज्यादा फायदा होगा या सबसे कम लॉस होगा, सिंपल। ओके, तो ये क्वेश्चन आप देखोगे, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। अच्छा, ये क्वेश्चन नंबर 4 का ये ऐसे मैंने रख दिया है कि ये तो ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ा हुआ था ही पहले से, जो पहले से, और बाकी ये जो क्वेश्चन है ये इंस्टीट्यूट ने अभी एमटीपी में पीछे डाला हुआ है, ये नए क्वेश्चन है। ठीक है, वैसे जिन्होंने अभी रिसेंट में क्लास लिया उनको तो इसका मिल ही गया है, ये तो ऑलरेडी हमने क्लास में सॉल्व कर ही लिया है। जो पहले से पढ़ा हुआ है, जिनको नहीं है, उनके लिए ये क्वेश्चन आपको बन जाएगा। ये क्वेश्चन एक पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 4 का भी काम बन जाएगा। देखो क्या बोल रहा है, पढ़िएगा एक बार। In March 2020 XYZ Bank sold some 7% interest rate future underlying, underlying notional 7.5% coupon bond. देखो पहले ही लिख के दे दिया है कि 7.5% के नोशनल बॉन्ड के अंदर एक शर्त लगाया गया है। कुछ बच्चे को ये नहीं समझ आता है कि XYZ Bank sold some 7% interested future, ये 7% क्या है फिर जब ये आपका 7.5% का कूपन रेट मिलता है। आपको याद होगा जब बॉन्ड पढ़ा होगा आपने तो कूपन रेट कभी भी इन्वेस्टर का रिटर्न नहीं होता है, नहीं होता है। आप देखो 7.5% का कूपन बॉन्ड है, क्योंकि कूपन निकाला जाता है फेस वैल्यू पे और यील्ड निकाला जाता है इनिशियल प्राइस पे। तो इसकी जो इनिशियल प्राइस होगी वो इनिशियल प्राइस फेस वैल्यू जब नहीं होता है तो कूपन रेट आपका यील्ड नहीं बनता है। जो रिटर्न होते हैं वो आपका अदर देन कूपन रेट होते हैं। तो वही बोल रहा है कि ऐसे बॉन्ड है जो कि नोशनल बॉन्ड है मार्केट में, जिसमें शर्त लगा रहे हो उससे आपको रिटर्न मिलता है 7% का, यानी कि उसके जो मार्केट में जितना प्राइस अवेलेबल है आज के रेट पे, उससे अगर आप रिटर्न निकालोगे यानी कि वाईटीएम निकालोगे तो उसका 7% आएगा। तो हम सिंपली ये कह सकते हैं कि 7% रिटर्न वाले जो बॉन्ड है वो 7.5% कूपन है, उसके नोश-, वो नोशनल बॉन्ड के अंदर शर्त लगा है खरीदने बेचने का। अच्छा, किसने बेचा है बताइए? एक्सवाईजी बैंक ने बेचा है, याद रखिएगा। ये जो एक्सवाईजी है इसने बॉन्ड बेचने का शर्त लगाया हुआ है, बोला है कि बॉन्ड में सेल करूंगा। कितने वाले बॉन्ड है बताइए? 7.5% कूपन वाले ये बॉन्ड है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। The exchange provides following details of eligible security that can be delivered. ध्यान से सुनिए, शर्त लगा किसमें? नोशनल बॉन्ड में। अब उसने क्या बोला कि देखिए ये जो सिक्योरिटीज है ना, ये एलिजिबल सिक्योरिटीज है, ये एलिजिबल सिक्योरिटीज है जिसको डिलीवरी कर सकते हैं। यानी कि मतलब क्या हुआ, एक्सवाईजी क्या करेगा, इस सेट ऑफ बॉन्ड में से कोई भी बॉन्ड खरीद लेगा और सामने वाले जो पार्टी होंगे जिसने खरीदा होगा उसको जाके डिलीवर कर देंगे, चिपका देंगे, ये ले बॉन्ड भाई। अब मुझे बताइए एक्सवाईजे ये जो एलिजिबल बॉन्ड है इसमें से कौन सी बॉन्ड को खरीदेगा? सोचो, 7.5% का नोशनल कूपन बॉन्ड की बात हुई थी, 7.5 से नीचे, 7.5 से नीचे देखो ये सारे घटिया बॉन्ड है जिसका कूपन रेट जो है, सॉरी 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 सारा घटिया नहीं है इसमें, ठीक है। ये देखो ये सारे ऐसे बॉन्ड है जो सब घटिया है जिसका हम कह सकते हैं कूपन रेट कम है। कैसे? ये देखो ये आपको दिख रहा है, इसका कूपन कितना है बताइए, 6.75 जो लिखा है ना ये कूपन रेट है, 6.55 कूपन रेट है जिसका जीओआई 2025 इसका मैच्योरिटी है। इसका देखो कूपन 6.8 है, इसका 6.85 है। ये सारे घटिया बॉन्ड था, घटिया बॉन्ड है तो हम सिंपली कह सकते हैं इसका मार्केट में प्राइस भी घटिया होगा। तो घटिया बॉन्ड अगर खरीद के दे दे, देख रहे हो 926, देखो जितना छोटा कूपन होगा उतना कम प्राइस होगा इसका। ये देखो थोड़ा सा बड़ा कूपन, थोड़ा सा बड़ा प्राइस, उससे थोड़ा और बड़ा कूपन, थोड़ा सा कम प्राइस है। इसका रीजन ये है क्योंकि इसमें सिर्फ कूपन रेट ही नहीं, coupon rate and maturity period दोनों का इंपैक्ट आता है। तो लाइफ छोटा होता है तब भी बॉन्ड का प्राइस जो होता है ना कम हो जाता है।
तो कोई बात नहीं, हमें बस इतना पता है कि देखो जी ये जो बॉन्ड सस्ता बॉन्ड खरीद के दोगे तो इस सस्ते बॉन्ड का कन्वर्जन फैक्टर भी कम होगा, यानी कि बायर आपको पैसे भी कम पे करेगा। ज्यादा ज्यादा खुश मत हो सेलर भाई साहब, एक्स वाई जी को हम कहते हैं ज्यादा खुश मत होना कि सस्ते रेट का बॉन्ड खरीद के हम दे देंगे, सामने वाले से मिलेगा भी कम ही अमाउंट। कैसे देखो ये सारे देख रहे हो कन्वर्जन फैक्टर छोटा है इसका, लेस देन वन है सारे का, देख रहे हो आप, लेस देन वन है तो पैसे भी तो कम मिलेगा। अच्छा अब आप देखो ये जो बॉन्ड है ये है 7.96% का, यानी कि 7.5 से बड़ा है, जो नोशनल बॉन्ड जिसकी बात हुई थी उससे महंगा है, तो देखो इसका कन्वर्जन फैक्टर भी बड़ा है। ये तो और ज्यादा अच्छा है, तो देखो इसका तो और कन्वर्जन फैक्टर ज्यादा है, तो भाई बढ़िया बॉन्ड दोगे तो ज्यादा भी पैसे भी तो मिलेंगे ना आपको सामने वाले से। तो कहते हैं कि recommend the security that should be delivered by XYZ bank if future settlement price is 1000। जो फ्यूचर का जो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है जिस पे आपने डिलीवरी करने की बात किए थे वो कितना किया था आपने बताइए, 1000 पे। तो हम कहते हैं देखो 1000 तो बायर से मिलेगा नहीं, मिलेगा कितना बताइए जी, 1000 मल्टीप्लाई बाय कन्वर्जन फैक्टर, यही होगा ना भाई, घटिया बॉन्ड दोगे घटिया प्राइस मिलेगा। तो हमें क्या करना है, इस सबको 1000 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये बन जाएगा कितने पैसे मिला, किससे मिला, ये मिला हमें बायर से, ठीक है, और उसमें से ये वाले प्राइस माइनस कर देना क्योंकि इतने में खरीद के आप दोगे। तो यही चीज मैंने यहाँ पे कैलकुलेट करने की कोशिश किया है कि देखो 1000 multiply by conversion factor minus purchase price, ये देखो 0.40 इतने का नुकसान आ गया सेलर को, ये सारे सेलर का है, प्रॉफिट लॉस किसका ही है आप, सेलर का है। तो देखिए इस तरीके से जितने भी एलिजिबल बॉन्ड थे इसमें से इतने सारे लॉस गेन आ गए। अब आप मुझे बताइए इसमें से आपको क्या लग रहा है, कौन सी बॉन्ड डिलीवर अगर बायर को मैं चिपका दूं तो मुझे सबसे ज्यादा फायदा होगा। तो देखो इसमें ये वाले बॉन्ड चिपकाऊं तो मुझे तो नुकसान ही होने वाला है, क्यों, मिलेगा बायर से इतना और मुझे खरीदना पड़ेगा इतने में 40 पैसे का, तो मुझे नुकसान ही है। इसमें तो 20 रुपीज़ का नुकसान है, ओ इसमें 42 रुपीज़ का मुझे फ़ायदा है। जितना कन्वर्जन फैक्टर जो एक्सचेंज ने कोट किया है हमें और जितना उसका मार्केट में प्राइस है उसके हिसाब से मेरे को 42 रुपीज़ का फ़ायदा हो रहा है। ओके, एक तो मुझे बढ़िया दिखा, इसमें नुकसान है, इसमें 27 का फ़ायदा है, इसमें 41 का फ़ायदा है। तो हमें क्या दिख रहा है बताइए कि सेलर तो हमेशा चाहेगा कि ये बॉन्ड को हम सामने वाले को चिपका दे कि ले भाई 8.6.8% कूपन वाले जो 2029 में जो, अ, मैच्योर्ड होने वाला है ये बॉन्ड का मैं डिलीवरी दे दूंगा। तो क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट क्या था बताइए, recommend security that would be delivered by X Y J. X Y G कौन सी बॉन्ड को डिलीवर करेगा बताइए, एक्स वाई जी जो होगा ये जी ओ आई 2029 को डिलीवर करेगा। तो यही मैंने बोला है कि देखो मैक्सिमम प्रॉफिट जो एक्स वाई जी बैंक को है वो 6.8% बॉन्ड में, same should be opted for, यही आपको क्या कर देना है, डिलीवर दे देना है। तो यही एक नए कॉन्सेप्ट पे इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन डाला था। मुझे नहीं लगता कि एक बार पढ़ने के बाद दोबारा इसको आपको रिपीट करने की ज़रूरत पड़ेंगे, तो एग्जाम में अगर आ जाए तो मिस ना हो जाए, ठीक है। अगर कोई आपके दोस्त जो अपीयर हो रहे हैं एग्जाम में उनको भेज दीजिए, आधे घंटे लगा लेंगे, ब्रेक का टाइम जो है उसका यूटिलाइज हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये जो फॉरेन एक्सचेंज में मैंने बोला था कि आपको जो 15 डेज टू थ्री डेज पे हो गया है वो तो हो गया है, सबको पता है, लेकिन क्वेश्चन भी तो वैसे आपके सामने होनी चाहिए ना। तो क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन अवेलेबल है पुराने वाले सारे, लेकिन जो 15 डेज का ऑटोमेटिक कैंसिलेशन था उसको कितने दिन में कन्वर्ट कर दिया इंस्टीट्यूट ने, थ्री डेज में। तो हमारे जितने भी क्वेश्चन पुराने थे हमने सारे क्वेश्चन को मॉडिफाई कर दिया है। अब देख रहे हो जितने भी पुराने क्वेश्चन थे सारे क्वेश्चन को हम नए रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको मॉडिफाई किया है। ये सॉल्यूशन भी आपको यहाँ नीचे दिया हुआ है, आपको अगर हिंट के लिए चाहिए तो आप ले लीजिएगा। देख रहे हो जो पहले नवंबर 2016 में आया था वहाँ 15 डेज के हिसाब से आया था। देखो यहाँ पे ट्वेंटियथ सितंबर था, मैंने इसको कट करके थर्टीएथ सितंबर दे दिया है। जहाँ जहाँ पे कुछ जो इम्पैक्ट आ रहा था वो सब मैंने चेंज कर दिया है। इवन जो इसके यहाँ पे जहाँ जहाँ पे आंसर में इम्पैक्ट आएगा वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। सॉल्यूशन ऑलरेडी दिया हुआ है, आप सॉल्यूशन को रेफर कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर हमने ऑलरेडी इंस्टॉलमेंट में बहुत बार डिस्कशन किया। देख रहे हो ये क्वेश्चन एक भी एज it is नहीं है जो पहले था, हमने सारे क्वेश्चन को क्या किया है बताइए, मॉडिफाई किया है नए रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो उम्मीद करता हूँ अगर एग्जाम में आएंगे तो एग्जाम में इसी तरीके का क्वेश्चन अभी आएगा। और याद रखिएगा ये अमेंडमेंट किया हुआ हो गए, कुछ अटेम्प्ट हो गए, लेकिन उसके बाद से इंस्टीट्यूट ने अभी दो अटेम्प्ट हो गए, एक अटेम्प्ट हो गए, दिसंबर 2021 में था, हम कह सकते हैं एक अटेम्प्ट ऑलरेडी जा चुका है, मैं कह सकता हूँ कि दो अटेम्प्ट हो गई जिसमें चेंजेस लेके आया। तो ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, हो सकता है बहुत जल्दी इस अटेम्प्ट में आपको ये क्वेश्चन दिख सकता है मई 2020 में लेट कैंसिलेशन वाले। तो ऐसा ना हो जाए कि आपको मिस्टेक हो जाए और आते हुए भी मार्क्स रह जाए। तो इसको एक बार रिपीट रिपीट कर लीजिएगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे कि अगर थ्री डेज़ की इंपैक्ट किस तरीके से कैसे कैसे आएगा, तो आपको ये क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इसमें भी दस मिनट लगे, प्रैक्टिस क्या करना है, ऑलरेडी सब कुछ पड़ा हुआ है, बस डेट का एडजस्टमेंट कैसे हो जाएगी वो आपको चेक करना है, ठीक है। तो ये PDF आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। बाकी अगर और कोई कुछ कह रही है तो कमेंट में लिखिए। बाकी wish you all the best, बढ़िया से एग्जामिनेशन दीजिए। Take care, bye bye.